हेलो दोस्तों, आज मैं आपको अपने बगीचे की सैर शर्वाऊंगा आगे देखते हैं क्या क्या लगा हुआ है ये देखिए दोस्तों, यहां मक्षे के स्टुच कौन्दे पौदे लगे हुए हैं ये देखिए इतने बड़े बड़े पौदे है यह देखिए और वो देखिए उसके पीछे पपीता का पौदा और यह बहुत बड़ा पपीता है यह देखिए केले का पौदा यह भी देखिए बड़े चार पात ठेकेले के पौदे और यह एक निंबू का पौदा यह देखिये निल्ली के पहदे सं निंबू का पहदा कितना बड़ा हो चुका है दोस्तों यह देखिये मैंगो का पोदा आम का पहदा पर फिलाल इस तो लगे नहीं है सोटे-सोटे लगे हुए है इसमें तो यह देखिये दोस्तों एक और निंबू का पहदा और यह देखिए दोस्तो चेले के पौदे यहे दएखिए इसमें छोटे छोटे चोटे केले भी आ रखे हैं एक दो तीम चार पाध़ छे साथ also 8 खेले के पौदे हैं यहां पर यह देखिए एक और बड़ा सा फुकीता का पौधा अरो देखिए वहाँ पर केले के पौधे भी हैं बहुत बड़े-बड़े यह देखिए दोस्तों अंजीर का पौधा इसमें देखिए छोटा सा अंजीर भी लगा हुआ है बहुत बड़ा हो जाएगा यह ये देखिए दोस्तों जेनिया के पहुदे वो लगाए थे मैंने उनमें फ्लावर आ चुके हैं और वो राए एक बड़ा सा पपीता का पहुदा देखिए दोस्तों उसमें बहुत बड़ा पपीता भी लगा हुआ है और ये देखिए यहां पर केले के कितने सारे पहुदे हैं देखिए हेलो दोस्तों ये देखिए प्रोटोन्स के पहुदे ये देखिए दोस्तों स्पाइडर के पहुदे और ये देखिए दोस्तों क्रोटोन्स के पहुदे यह कोलियस के पोधे पोधा लिल्ली का पोधा पोधा गंबले में एक लॉंग का पोधा भी लगा रखा है यह देखिए दोस्तो स्टार्फूरूट का पोधा यह देखिए दोस्तो चंपा का पोधा इसना बड़ा हो चुगा है चंपा का पोधा कि यह देखिए दोस्तों पपीता का पहधे पपीते के पहधे यह वह ही है जो मैंने लगाए थे बहुत सारे लग चुके हैं दोस्तो थेली में आम के पोहदे भी बहुत सारे तयार गर रखे हैं धीरे धीरे करके बड़े हो जाएंगे और आम लग जाएंगे दोस्तो ये देखिए एक बड़ी अंगूर की बेल कितनी बड़ी हो चुकी है और ये देखिए गमले की बेल ये फिलाल को छोटी ही है बड़ी हो जाएगी ये देखिए दोस्तो गमले में पोदिना भी लगा रखा है अब मैंने आपको आधे ही बगीचे की शेर करवाई है आपको मैं पूरे बगीचे की सेर अगले वीडियो में करवाऊंगा बाई बाई दोस्तों जाते जाते मेरे चैनल को लाइक, शेर, सब्सक्राइब करते हुए जरूर जाना